फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। बच्चे बोले, मम्मी, कुछ यम्मी सी dal बना के खिलाओ। फिर क्या मैं डट गई किचन में। मैंने ये डेढ़ कटोरी चने की dal ली और चने की dal ली वो भी बड़ी वाली दी लिए। देखिए, आपके सामने मैं मेज़र कर रही हूँ एक कटोरी से। डेढ़ कटोरी dal को मैंने एक थाली में निकाल लिया। अब इसको साफ कर लूँगी, फिर उसको अच्छे से धुल लूँगी। देखिए, इसको दो तीन बार मैंने साफ पानी से धुल लिया है। अब एक बड़ा कुकर लिया है। अब इसमें अपनी dal को ट्रांसफ़र कर लूँगी। dal को मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसमें पानी लगा लेते हैं। डेढ़ कटोरी जब dal ली है तो कम से कम मैं चार ग्लास पानी लगा दूँ और ये ग्लास मेरा बड़ा है। देखिए, मैंने चार ग्लास पानी लगा दिया है। अब इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। पहले हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच पिसी हुई हल्दी, आधी छोटी चम्मच पिसी हुई मिर्च और थोड़ा सा हम सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों के तेल डालने से dal थोड़ी जल्दी गल जाती है और उफान भी नहीं आता। अब इसकी लिड लगा के गैस को ऑन करके कम से कम इसमें छः विसल आने तक पका लेंगे। अगर dal थोड़ी सी नम हो तो आपको कम से कम सात विसल लगानी है। देखिए, इस तरीके से मैंने छः विसल लगा ली हैं। अब गैस को ऑफ कर देंगे और कुकर को नीचे उतार लेंगे। अब कुकर हमारा ठंडा हो गया। अब इसकी लिड हटा के dal को चेक कर लेते। देखिए, इस तरीके से dal बिल्कुल गल गई थी। देखिए, अब इसको चमचे से मैश कर देंगे। dal मैंने अच्छे से मैश कर ली थी। इधर मैंने नॉन स्टिक स्टील वाली कढ़ाई रख दी थी और उसमें ऑयल लगा दिया। कम से कम दो बड़े चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दिया। अब इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे, एक सूखी मिर्च डाल देंगे, हींग डाल देंगे और तेज़पात के पत्ते डाल देंगे। अब हमने कम से कम चार छोटी मीडियम प्याज ली थी और उनको बिल्कुल बारीक कट कर लिया और उनको हल खूब अच्छे से भून लेंगे। देखिए, प्याज हमारी भून चुकी है। अब इसमें मैंने दो टमाटरों को अच्छे से बिल्कुल पीस लिया था, इसको भी डाल देंगे। अधिक पिसे हुए नहीं है, थोड़ा सा बरबरा पीसे मैंने। एक हरी मिर्च डाल दी। अब इनको खूब अच्छे से भून लेंगे। इसका बिल्कुल कच्चापन ना रहा है, ऐसे इसमें इसको भून लेना। अब इसमें कस्तूरी मेथी डाल देंगे। अब हम अपनी dal डाल देंगे। जब जब प्याज ने और टमाटर ने खुशबू छोड़ दी उसके बाद मैंने dal डाली है। अब इसको अच्छे से चला लेंगे और अगर आपको dal गाढ़ी लगे तो पानी जो मैंने डाला था वो गर्म करके डाला था। अब इसमें मैंने गरम मसाला डाल दिया एक चम्मच, हरा धनिया डाल देंगे, एक मिर्च डाल देंगे हरी कटी हुई लंबे आकार की। अब इसको थोड़ा सा खौल आने देंगे। dal में कम से कम एक खौल आ जाने दीजिएगा।
अब इसमें ये मैंने कश्मीरी मिर्च ली है। अब इसमें थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाल देंगे, कम से कम आधे चम्मच। देखिए इस तरीके से मैंने कश्मीरी मिर्च डाल दी है। अब मैंने गोल्डी का ही, आप चाहे तो कोई भी ब्रांड का मसाला ले सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा चिकन मसाला लिया, इसको मैं आधे छोटे चम्मच डाल दूंगी। इससे dal में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और dal बहुत ही अम्मी लगती है खाने में। इस तरीके से dal में इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी कि बिल्कुल अभी ही डट जाए खाने के लिए। अब इसमें कम से कम एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल देंगे। देखिए देसी घी की कंजूसी बिल्कुल मत करना, क्योंकि ये dal बहुत टेस्टी बनती है अगर थोड़ा सा देसी घी डाल दी। ऊपर से फिर हरा धनिया डाल देंगे। इस तरीके से chana dal tadka बनके मेरी तैयार हो गई। अब इसको सर्व कर लेते हैं। मैंने जीरा राइस लगाए थे एक थाली में। अब अपनी dal को दिखा देते हैं। देखिए कितनी अच्छी dal बनके तैयार हुई है। देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है। देखिए इस तरीके से चने की dal बहुत अच्छी बनी थी, सबने बहुत इंजॉय करी और जिसने खाई सबने तारीफ की और चने की dal बहुत टेस्टी बनी थी। फिर क्या आप भी बनाइए और खाइए और मुझे बताइए कैसी बनी है। जाते जाते आप सब मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। thanks for watching. फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। बाय, टेक केयर और इसको एंजॉय कीजिए।